जय माता दी मित्रों मित्रों Maa Kalka Astrology चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो को देख सकें। मित्रों, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं monthly prediction for Libra ascendant May 2024। तुला लगन के जातकों के लिए मई माह का मासिक फल आइए आरंभ करते हैं। मित्रों, अगर आपकी लगन कुंडली के अंतर्गत यहां पर लगन में सात नंबर लिखा हुआ है, इसका मतलब आपका तुला लगन है, जो कि एक वायु तत्व लगन है और चर लगन है। विशेषतः आपके ऊपर प्रभाव ये रहता है कि आप शुक्र से प्रभावित रहते हैं, जिसके कारण भौतिक चीजों के प्रति आकर्षण विशेषतः आपके जीवन में बना रहता है। आप कहीं ना कहीं बैलेंसिंग नेचर के रहते हैं। अपने जीवन के अंतर्गत हर प्रकार की, चाहे बाहरी स्तर हो, चाहे आंतरिक स्तर हो, चाहे पारिवारिक स्तर हो, चाहे आपका किसी भी प्रकार का बाह्य संबंध हो, हर तरीके से आप बैलेंस बनाकर चलना अपनी लाइफ को चाहते हैं। अपनी लाइफ में चाहे वो आध्यात्मिक या भौतिक उन्नति हो, सब तरीके से आप बैलेंस करके चलना चाहते हैं। विशेषतः चर लगन होने के कारण बदल जाते हैं अपने स्वभाव को, व्यवहार को, समय अनुसार परिस्थिति अनुसार अपने आप को बदलने का पूर्णतः प्रयास करते हैं। घूमने फिरने के शौकीन होते हैं, लग्जरियस चीजों के प्रति ज्यादा जुड़ाव आपसे रहता है, ये प्रभाव आप में सदा बना रहता है। अब देखिए, मई माह के अंतर्गत सबसे पहले लगन के आ, मालिक शुक्र बनते हैं, उसकी स्थिति को जान लीजिए। लग्नेश शुक्र सप्तम भाव में रहेंगे उन्नीस मई तक। उसके बाद लग्नेश शुक्र वृषभ राशि में अष्टम भाव में गोचर करेंगे। गोचर के साथ साथ आप ये देखिए कि इसमें शुक्र जो गोचर कर रहे हैं वो अस्त होकर कर रहे हैं, और शुक्र का जो अस्त होना है ये उनतीस जून तक है, मतलब पूरे मई माह के अंतर्गत आपके लिए, अगर हम इस माह के अंतर्गत देख रहे हैं प्रेडिक्शन, तो इस माह अभी शुक्र आपको अस्त मिल रहे हैं पूरे माह। सूर्य से अस्त हैं, मतलब आपके लाभ के कारण, आपके इच्छा पूर्ति के कारण, मतलब चाचा, मित्र, बड़े भाई बहन, आप देखिएगा चाचा, मित्र, बड़े भाई बहन, लाभ, इच्छा पूर्ति, कहीं ना कहीं किसी तरीके की इन सब डिजायर्स जो हैं, इच्छाएं जो हैं, उनके कारण आप एक तपिश की स्थिति के अंतर्गत आप रहेंगे। आपके ऊपर वो प्रभाव आएगा कि आपके ऊपर दबाव आ सकता है, प्रेशर आ सकता है, किसका? चाचा का, मित्र का, बड़े भाई बहनों का, आपके नेटवर्क के लोगों का, या आपकी खुद की इच्छाएं ही आपको दबाव में, प्रेशर में रखती हुई दिखाई देंगी। तपिश की स्थिति में आप रहेंगे, जिसके कारण थोड़ा सा एक होता है जल रहा है व्यक्ति, एक वो तपन, एक वो तपिश, वो आप फेस करते हुए दिखाई देंगे, जो कहीं ना कहीं एक आपको कंट्रोल कर रही है। विशेषतः आप शुक्र प्रभावित व्यक्ति हैं, आप तो आनंद के भाव में जीना चाहते हैं, लेकिन एक बंधन आपको जब बांधेगा तो वो थोड़ा सा, या सूर्य का प्रभाव है सामाजिक तौर पे जो जिम्मेदारियां हैं, वो जो बंधन है वो आपको बांधता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये प्रभाव आपको देखने को मिलेगा और ये कहीं ना कहीं 23 अप्रैल से चालू हो चुका है। तो मई माह के अंतर्गत ये विशेषतः आपको ज्यादा देखने को मिल जाएगा कि ये तपिश, ये बंधन आप देख रहे हैं, या कोई ना कोई इनकम को लेकर, आय को लेकर वहां आपको थोड़ा परेशानी बने जिसके कारण आप एक तपिश की स्थिति में आए, तो वो स्थिति हो सकती है। सबसे पहले हमने देखा कि शुक्र 19 मई तक सप्तम भाव के अंतर्गत है, तो आप देखेंगे आपका जो फोकस 19 मई तक रहेगा वो अपने दाम्पत्य दाम्पत्य जीवन को लेकर, मैरिज को लेकर, मतलब लाइफ पार्टनर, बिजनेस पार्टनर, उन सबको लेकर, व्यापार बिजनेस को लेकर, या कुछ सोशली आप लोगों को बहुत कुछ कुछ नया स्टार्ट करना चाहते हैं लोगों के लिए, उनको कुछ देना चाहते हैं, और इसके कारण कि भाई इनकम कितनी आ रही है, इन सब चीजों पर विचार करके कहीं ना कहीं आप तपिश की स्थिति में रह सकते हैं। मतलब कहीं ना कहीं ये सारी एक्टिविटी आप करते हुए इन सब की तरफ आपका ध्यान जाने वाला है। विशेष व्यापार के माध्यम से आप एक बड़ा लाभ के लिए बहुत बड़े बड़े प्रयत्न करते हुए दिखाई देंगे, लेकिन इस समय स्थिति कुछ ऐसी थोड़ा और डिटेल में आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि देखिए अब एक बात का ध्यान रखिएगा, मेजर चेंज हो चुका है गुरु का। जुपिटर गुरु एट्थ हाउस में वृषभ राशि के अंतर्गत आ गया है। फाइनेंशियल मेजर ट्रांसफॉर्मेशन आपकी वेल्थ को लेकर भी यहां पर, मतलब ये पूरा का पूरा जुपिटर वेल्थ का कारक ग्रह है एट्थ हाउस में, वो भी टॉरस साइन में आ गया, तो एक मेजर ट्रांसफॉर्मेशन आपकी वेल्थ को लेकर, आपके रिसोर्सेज को लेकर, आपके फाइनेंस को लेकर आ सकता है। अब डिपेंड करता है एक और बात कि आपकी मति भ्रष्ट भी हो सकती है, क्योंकि आप चाहेंगे कोई सडन गेन तरीके की कोई स्कीम वाले प्रोजेक्ट पर या स्कीम जो आती है उस तरीके पे काम कर लेना, तो ऐसी चीजों के पीछे आप भाग सकते हैं, लेकिन जिसका परिणाम ये होगा, क्योंकि जुपिटर गुरु का अष्टम के अंतर्गत गोचर, कहीं ना कहीं आपको यदि आप धर्म के अंतर्गत हैं, आध्यात्मिक उन्नति करना चाहते हैं, बेस्ट है आपके लिए। लेकिन कहीं ना कहीं आप एक गलत तरीके से पैसा कमाने की सोच रहे हैं, शॉर्टकट तरीके से पैसा कमाने की सोच रहे हैं, ये आपके सही पैसे को भी या कहीं ना कहीं वेल्थ को आपके डिस्ट्रॉय कर देगा। कहीं ना कहीं आप परेशान हो सकते हैं। मति भ्रष्ट माना जाता है जुपिटर का एट्थ में यहाँ पर, और इस और इस केस में किस चीज के लिए, टॉरस साइन के लिए, फैमिली से रिलेटेड या फाइनेंस रिलेटेड कुछ भी चीजें, या आपके रिसोर्सेज जो हैं, या आपकी जो सेविंग्स है उससे रिलेटेड आप अपनी मति भ्रष्ट कर कर कुछ ऐसा गलत काम कर सकते हैं लालचवश कि जो आपको परेशान कर सकता है। तो कोई भी अगर ऐसे मेजर डिसीजन अगर आप, वैसे भी अभी एक वर्ष तक ध्यान रखना है कि कोई भी अगर मेजर डिसीजन अगर आप ले रहे हैं तो किसी घर के बड़े बुजुर्ग, किसी एक जिसको अपना आदर्श मानते हैं उनकी, या किसी ज्योतिषी की, किसी की गुरु की, किसी की सलाह लेते हुए, चाहे वो पिता घर का बड़ा कोई भी बड़ा बंदा, अगर आपका बड़ा भाई है उसकी भी आप सलाह ले सकते हैं। मतलब कहीं ना कहीं किसी ना किसी व्यक्ति की कोई भी काम अगर विशेष तरीके से कोई बड़े मेजर डिसीजन अगर आप ले रहे हैं, वहां पर किसी ना किसी से सलाह लीजिए, तब उसको करिए। उनकी कृपा के साथ आपको चलना चाहिए। ये आपको विशेष ध्यान रखने वाली बात है आपके लिए। हाँ, शुक्र का गोचर रहेगा थोड़ा प्रभाव ये भी है शुक्र का अस्त होना इस समय के अंतर्गत। शुक्र आपकी पत्नी भी होती है, आपकी मैरिज, आपके रिलेशनशिप भी होते हैं, वहां पर भी प्रभाव आपकी इन सारी चीजों का देखने को मिल जाएगा। और इस समय में क्योंकि सप्तमेश का मंगल का छठे भाव के अंतर्गत मंगल राहु का गोचर, ये कहीं ना कहीं या तो लाइफ पार्टनर फिजिकली आप सेपरेशन की स्थिति में आ रहे हैं, आपसे दूर जा रहा है, अलग हो रहा है, लड़ झगड़ कर हो रहा है ये स्थिति, कोर्ट केस इत्यादि वगैरह ये सब हो रहा है, तो ये भी संभावनाएं हैं। या फिर हो सकता है व्यापार के माध्यम से आपका पार्टनर आपसे दूर चला जाए, ये पॉजिटिव तरीके से अगर आपकी जन्म कुंडली में ऐसे हो गए तो उस तरीके से भी हो सकता है। या फिर पार्टनर के बीमार होने की प्रबल संभावनाएं हैं। और एक और कारण है यहाँ पर, क्योंकि शुक्र सूर्य के कारण अस्त है, आपके लाभ इच्छा पूर्ति आपकी आय के कारण अस्त है, ये भी एक कारण रह सकता है आपका पार्टनर आपसे दूर जा रहा है, अलग हो रहा है, क्योंकि आपकी इनकम के कारण, आपकी या, या आपकी इच्छाओं के कारण कि उसको आपकी जो इच्छाएं हैं, हो सकता है आपका बहुत तरह तरह की इच्छाएं आपको लगी हो और जिसके कारण वो परेशान होकर चला जाए, ये भी एक संभावना, मतलब ये संभावना है क्योंकि ये गोचर जनरल प्रेडिक्शन होती है, डिपेंड करता है आपके चार्ट पर। तो ये सारी स्थिति के कारण, तो ये तो आपको पता लग रहा है कि इस समय में आपका जो फोकस आ रहा है पार्टनर, पार्टनरशिप, आपके रिलेशनशिप, इनको लेकर बहुत ज्यादा आ रहा है और आपके लिए सब बहुत मैटर करती है चीजें। और जब आपके लिए बहुत ये सब चीजें बहुत मैटर करती है तो आपके ऊपर तो बहुत प्रभाव पड़ने वाला है इस चीज का। तो कहीं ना कहीं आपका बैलेंस थोड़ा डगमगा रहा है, उसको बनाए रखने का विशेष से प्रयास आपको करना है। लेकिन ये शुक्र अस्त होकर भी लगन को तो देखेगा, फिर भी आपको थोड़ा सा एक कह सकते हैं कि आपके अंदर का जो एक क्रिएटिविटी है वो आपको थोड़ा बचा सकती है, जो आपके एक चमक है आपकी विशेषता है वो आपको बचा सकती है, एक जो लक्ष्मी का जो कृपा, एक जो तेज आपके साथ रहता है वो आपको बचा सकता है। तो वो भी एक प्रभाव है, तो थोड़ा समझदारी से काम यहाँ पर आपको लेना है। इसके बाद जैसे ही शुक्र का गोचर 19 मई के बाद अष्टम के अंतर्गत जाएगा, एक और बात यहां पर कहीं ना कहीं एक आ, अलग तरीके के संबंधों के अंतर्गत भी आप आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे। खासकर 19 मई के बाद गुप्त संबंधों में भी वृद्धि हो सकती है और जिसके कारण भी रिलेशनशिप का इश्यूज वहां पर आपके, चाहे वो मैरिड लाइफ को लेकर हो चाहे आपके लव रिलेशनशिप में, वहां पर आ सकता है। 19 मई के बाद आपका मेन फोकस जाएगा कि सडन तरीके से कैसे पैसा कमाया जाए, वो आपकी स्थिति हो सकती है। कहीं ना कहीं सडन ट्रांसफॉर्मेशन आपके फाइनेंस को लेकर होते हुए दिखाई देगी, आपकी फैमिली को लेकर होते हुए दिखाई देगी। तो ये सारी स्थितियों के साथ आप आगे बढ़ेंगे। तो और इस समय के अंतर्गत कुछ ना कुछ रिलेशनशिप के अंतर्गत कोई दूर हो जाना किसी तरीके का या गुप्त संबंधों का होना, जैसा कि हमने कहा, वो भी हो सकता है। और यहाँ पर अष्टम के अंतर्गत जब शुक्र का जाएगा प्रभाव, तो कुछ ऐसे तंत्र मंत्र की तरफ आपका ध्यान जाना, अकल्ट की तरफ ध्यान जाना, गुप्त विद्या गुप्त ज्ञान की तरफ ध्यान जाना, उनकी कृपा प्राप्त हो जाना, या फिर कुछ शमशानी यात्राएं, मतलब हो सकता है कि रिलेशनशिप में या मित्र मंडली में कहीं पर कोई ना कोई व्यक्ति जो आपसे दूर जा रहा हो तो वहां पर मतलब कहीं ना कहीं किसी की तेरहवीं पर या किसी की मृत्यु पर आप जा रहे हैं, तो ये भी संभावना है, शमशानी यात्रा ये भी हो सकती है। तो ये प्रभाव आपको देखने को मिलेगा।
अब इसके बाद अगर हम देखें सूर्य का प्रभाव, जैसे कि मैंने बताया 14 मई तक मेष राशि में उच्चस्थ अवस्था में लाभ भाव इच्छा पूर्ति आपकी सप्तम भाव से ही हो रही है। आप भी चाह रहे हैं कि किसी भी प्रकार से अपने व्यापार से, अपने पार्टनर से, पार्टनरशिप से अच्छा खासा लाभ लिया जाए, लेकिन पार्टनर कहां जा रहा है? सप्तमेश तो मंगल राहु के साथ जा रहा है छठे भाव में। आपके लिए संघर्ष, आपके लिए कंफ्लिक्ट, आपके लिए केसेस बनाकर जा रहा है, आपके लिए शत्रु बनकर जा रहा है, और कैसे धोखा देकर। तो कहीं ना कहीं ये देखिए ऐसे ही काम करते हैं चीजें। अब इस पर डिपेंड करता है ना कि आपकी दशा अंतर्दशा क्या चीजें चल रही हैं, तो ये या किस योग के साथ आपका जन्म हुआ है वो निर्भर करती है। तो ये सारी स्थिति हो सकती है आपका कहीं ना कहीं आपको बहुत ज्यादा विश्वास, मतलब इस समय के अंतर्गत विश्वासघात हो सकता है आपके साथ, आपके पार्टनर को लेकर, चाहे वो बिजनेस पार्टनर भी हो, और झगड़ा भी होगा उसमें, झगड़ा भी होने की संभावना यहां पर बनती दिखती है। तो ये थोड़ा सा ध्यान आपको रखना है। इसके साथ सूर्य का प्रभाव आएगा तो डोमिनेटिंग नेचर बढ़ता हुआ दिखाई देगा। आप देखेंगे आपका पार्टनर, चाहे वो लाइफ पार्टनर हो, बिजनेस पार्टनर, वो आपको डोमिनेट करता हुआ दिखाई देगा। वो चाहेगा वो पूरा का पूरा अपने आपको मतलब कंट्रोल करने की कोशिश करेगा पूर्णतः, और अस्त भी कर दिया शुक्र को, तो पूरा कंट्रोल करने की कोशिश करेगा, दादागिरी करेगा, डोमिनेट करेगा आपको मतलब। तो ये सारी स्थिति यहां पर आती हुई दिखाई देगी और आपके लिए सिर्फ ये चीजें डिजायर बनकर रह जाएगी। सूर्य की दृष्टि लगन पर है, आप चाहोगे कि आप लीड करो, आप उसको कंट्रोल करो, आप डोमिनेट करो, ये आपकी इच्छा बनकर रह जाएगी। आप चाहेंगे इस समय के अंदर आप भी ऐसा कुछ करो, लेकिन वो आपको कर जाएगा, आप अस्त हो जाएंगे। तो ये स्थिति आपके साथ आएगी। लेकिन आपका जो लाभ आपकी इच्छा पूर्ति है वो कहीं ना कहीं आप चाहेंगे बिल्कुल पार्ट, मतलब अगर आप हो सकता है, देखो इसको पॉजिटिव तरीके से भी देखें तो हो सकता है कि आपका पार्टनर भी कहीं बाहर जाए, आपका भी व्यापार के साथ संबंध बाहर से बने, और उस समय के अंदर आप अपना लाभ जो ले रहे हैं वो अपने बिजनेस से, अपने व्यापार से आप ले रहे हैं। तो इस तरीके से पॉजिटिव भी हो सकता है। अगर आपकी दशा अच्छी चल रही है, जन्म कुंडली में ऐसे कुछ खराब योग ही नहीं है, तो फिर शांति तरीके से ऐसे भी गोचर निकल सकता है आपके लिए। इसके बाद सूर्य का जो प्रभाव आएगा वो अष्टम भाव के अंतर्गत आएगा। 14 मई के बाद आप देखते हैं कि आपका लाभ इच्छा पूर्ति आप ससुराल पक्ष के थ्रू आपको गेन हो सकता है, प्रॉफिट हो सकते हैं। वैसे भी 19 मई के बाद से तो आपका लग्नेश खुद ससुराल पक्ष की यात्रा की ओर है, तो यहाँ पर जैसे शमशानी यात्रा गई, ससुराल पक्ष भी जा सकते हैं, वहां पर भी उनको फाइनेंशियल आपको हेल्प करनी होगी, उनको फाइनेंशियल आपको हेल्प करनी होगी, उनके फूड की खाने की व्यवस्था आप कर, आपको करनी होगी। कहीं ना कहीं वो सारे संबंध भी आपके आ सकते हैं, या किसी तरीके के रिसोर्सेज को लेकर उनको हेल्प करनी होगी। अगर आपको उनसे लेना पड़ रहा है, इसका मतलब आपकी लाइफ काफी डाउन जा रही है, लेकिन कहीं ना कहीं वहां पर देने का संबंध विशेषता आ सकता है वो स्थिति। और सूर्य का प्रभाव जब आएगा तो यहाँ थोड़ा सा वो भी थोड़ा डोमिनेट, मतलब वहां पर एक स्थिति आ सकती है। और आत्मिक स्तर पर 14 मई के बाद विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि आपकी आत्मा भी अष्टम के अंतर्गत जाकर कहीं ना कहीं अगर यहाँ आपके चंद्र कुंडली में भी सूर्य प्रभावित है, पाप प्रभाव में है, तो फिर यहाँ पर आप स्कैम करते हुए कोई फ्रॉड, कोई किसी तरीके का स्कैंडल में, इस तरीके की चीजों में आप इन्वॉल्व हो सकते हैं और ये सडन गेन को लेकर मति भ्रष्ट होगी और ऐसा गलत काम आप कर सकते हैं। तो ये सारी स्थिति वहां पर देखने को आपको मिल सकती है। हाँ, गुप्त ज्ञान के लिए 19 मई के बाद बहुत अच्छा समय है। अगर आप ज्योतिषी हैं, आप अकल तंत्र मंत्र ज्योतिष विद्या इन सब के अंतर्गत हैं, तो ये आपके लिए बेहतरीन समय जाने वाला है, बहुत अच्छा आप करते हुए दिखाई देंगे, तो उस दृष्टि से अच्छा भी रहेगा।
मंगल का प्रभाव जान लीजिए। मंगल का प्रभाव रहेगा आपका पूरा माह मीन राशि के अंतर्गत, राहु के प्रभाव में, बुध के प्रभाव में, सप्तमेश धन भाव के स्वामी भी है। ये देखिए ऐसे ही नहीं बताया, ये और ग्रहों से भी आप लिंक करिए, क्योंकि देखिए सप्तमेश का तो हमने बता ही दिया, कई बार बताया आपको। यहाँ पर मंगल का प्रभाव जो है वो धन भाव का स्वामी बनकर ही छठे भाव में, या तो पैसा छठे भाव से आ जाएगा, रोग से, रिपु से, ऋण से। अगर आप एज ए डॉक्टर काम कर रहे हो, डॉक्टर में भी कौन से डॉक्टर, आप एज ए सर्जन अगर आप हैं तो आप बहुत अच्छा पैसा आप इस समय के अंतर्गत आपको मिलता हुआ नजर आएगा। डॉक्टर हो सकते हैं, वकील हो सकते हैं, उनको पैसा, या कोई आप ऑडिट करके चार्टेड अकाउंटेंट हैं, उससे रिलेटेड आप बहुत अच्छा करते कमाते हुए नजर आएंगे इस समय के अंतर्गत। तो ये स्थिति यहां पर देखने को मिलेगी। तो as a six house related profession के थ्रू आप गेन कर सकते हैं। मेडिकल के मेडिकल प्रोफेशन के अंतर्गत, और उसमें भी अगर आप एलोपैथी से रिलेटेड वर्क कर रहे हैं, आप वहां पर बहुत अच्छा पैसा कमाते हुए नजर आएंगे। अगर आप इन सब में नहीं है तो यहाँ पर पहली बात बैंक का नोटिस तक आपको आ सकता है। आपको आपका हो सकता है पैसा जो जाए, आपकी जो सेव भी कराए, जो कुछ भी कर रहे हैं आप, पैसा कमा रहे हैं, वो कहीं ना कहीं इंस्टॉलमेंट भरने में, उन सब चीजों से रिलेटेड आपका जा सकता है। कहीं ना कहीं पैसा या फिर ऋण चुकाने में जा सकता है। इस समय में ध्यान रखना है, अगर किसी को पैसा देते हो तो फिर दान ही दे देना, क्योंकि अगर क्योंकि वैसे भी मीन राशि के अंतर्गत हो गया, राहु के प्रभाव में हो गया, तो दान ही दे देना, अन्यथा वो पैसा फिर आएगा नहीं। ये बात का ध्यान रखना। बड़ा अमाउंट दोगे, दोगे भी आप बड़ा ही अमाउंट है, तो ये बात का ध्यान रखना कि अगर आप बड़ा अमाउंट दे रहे हैं तो दान ही समझ कर दे देना, नहीं आएगा वहां दिक्कत बनेगी। तो कहीं ना कहीं ये सब हो सकता है। अदरवाइज ये पैसा आपका, अगर आप ये सब काम नहीं कर रहे हैं तो फिर वो रोग में चला जाएगा, ऋण को ऋण को उतारने में जाएगा, शत्रु बाधा में जाएगा, कोर्ट केस इत्यादि वगैरह लगकर तब जाएगा, या फिर जैसे कि हमने बताया अस्पताल वगैरह में, हॉस्पिटल वगैरह में, मेडिकल केस केस में, वहां पर आपका पैसा जा रहा है। तो कुछ इस तरीके का स्थिति हो सकती है। अगर आप इसमें भी नहीं है, उसमें भी नहीं ले जाना चाहते अपने पैसे को, तो फिर आप चैरिटी में लगा दीजिए। थोड़ा अगर आप पैसा कमाते हैं, थोड़ा दान पुण्य कर्म इसमें करिए, या जो उपाय बताए जाएंगे वो सब करिए। ऐसा करके आप अपने लाइफ को यहां पर शांति से चला सकते हैं। हाँ, ये टाइम बहुत अच्छा है, मंगल राहु का सिक्स हाउस में गोचर, शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने के लिए। शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने के लिए बहुत अच्छा है कि मतलब आपका अगर शत्रु है तो आप बहुत अच्छे से फाइट करते हुए नजर आएंगे और जीत जाएंगे। कंपटीशन है किस तरीके का, जॉब, और खासकर यहाँ पर देखिए फिफ्थ हाउस सैटर्न भी गोचर, शनिदेव गोचर कर रहे हैं पंचम भाव में। हो सकता है कोई ऐसी पढ़ाई जो लंबे समय की पढ़नी हो, मान लीजिए डॉक्टरी की पढ़ाई आपकी है, या फिर आपका कोई आ, मतलब मेडिकल से रिलेटेड भी अगर कोई एग्जाम वगैरह है आपका कि भाई आपको आ, पहले कोई एग्जाम देना है, वो सारी चीजें, या किसी भी तरीके की अगर कोई पढ़ाई, कोई एग्जाम आपको क्लियर करना है, चाहे वो जॉब से रिलेटेड हो, चाहे वो आपकी एजुकेशन को स्टार्ट करने के लिए ही हो, बड़ी पढ़ाई जिसे कहें, तो उसके अंतर्गत ये टाइम पीरियड अगर कोई आपका कंपटीशन एग्जाम होता है तो आपके लिए बहुत अच्छी स्थिति है, आप बहुत अच्छे से क्लियर करते हुए नजर आएंगे। तो मतलब कंपटीशन एग्जाम क्लियर करने के लिए बहुत अच्छा समय है, जॉब इंटरव्यू देने के लिए बहुत अच्छा समय है, आप बहुत अच्छे से, क्योंकि वैसे भी सूर्य उच्च का है इस समय में, कॉन्फिडेंस लेवल भी आपका हाई हाई रहने वाला है, और साथ ही आप शत्रुओं पर मतलब कोई भी कंपटीशन मतलब होता है वहां पर आप अच्छे से आप इजिली क्रैक कर पाएंगे। तो वो सारी दृष्टि से भी अच्छा है। तो खराब भी है, अच्छा भी है, डिपेंड करता है आप चार्ट की एनर्जी को यूज कैसे कर रहे हैं, ये बात का ध्यान रखना है। अब इस समय में या तो आप शत्रु से लड़ रहे हैं या फिर आप अपनी सारी ऊर्जा को अपने काम के अंतर्गत, अपने काम में इतना ज्यादा, जॉब के अंतर्गत इतनी ज्यादा आप अपनी एनर्जी लगा रहे हैं जिसके कारण जो है बाकी सारे शत्रु, बाकी सारा जो कंपटीशन है ऑटोमेटिक खत्म हो रहा है। तो ये डिपेंड कर रहा है आप कैसे यूज कर रहे हो उस एनर्जी को। तो ये स्थिति रहेगी। वही मंगल की चौथी दृष्टि रहेगी आपके नवम भाव पर, और क्योंकि बुध भी इस समय राहु की स्थिति में षष्ठम भाव में, हाँ भाग्य का स्वामी नीच का भी होकर है, लेकिन क्या है भाग्य का साथ नौकरी में मिल जाएगा, शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने वहां पर मिल जाएगा, तो वो चीज है। बहुत अच्छी स्थिति तो नहीं है लेकिन फिर भी ठीक ठाक है। मंगल की दृष्टि चौथी दृष्टि आपके, लेकिन क्या है ना बुध यहाँ पर नीच का बेशक है लेकिन काल पुरुष चार्ट में वो एक्सल्टेड ही होता है, तो कहीं ना कहीं वो नीच का दिखेगा लेकिन वो उच्च के ही रिजल्ट दे देगा आपको, तो ये भी फायदा आपको रहेगा। मंगल की चौथी दृष्टि के परिणाम स्वरूप फादर को लेकर, गुरु को लेकर थोड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी बन सकती है, जिम्मेदारी यहाँ पर बढ़ती हुई दिखाई देगी, तो वो चीज रहेगी। वहीं मंगल की दृष्टि बारहवें घर पर, जैसा कि हमने बताया, इस समय में देखो ट्वेल्व और सिक्स के एक्सेस पर जो ये आपका मैलेफिक इंपैक्ट आ रहा है, ध्यान रखना है कि आपको इस समय के अंतर्गत आप, आपके इस, इस समय के अंतर्गत यहाँ सर्वाइकल से रिलेटेड या आपके रीढ़ की हड्डी से संबंधित उठने बैठने में थोड़ा परेशानी बन सकती है, तो थोड़ा ध्यान रखना है आपको कि भाई कोई ऐसा दिक्कत ना बने आपको, बैकबोन से रिलेटेड आपको इश्यूज आ सकते हैं, तो ये ध्यान रखना है। वही मंगल की दृष्टि बारहवें घर पर, यहाँ पर हॉस्पिटल जाकर किसी तरीके के कट वगैरह लगना और आईज रिलेटेड इश्यूज हो सकता है, आंखों से संबंधित सर्जरी भी हो सकती है, तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान यहाँ पर रखना चाहिए। और साथ ही अभी गुरु अष्टम के अंतर्गत जा रहा है, शनि का ही पंचम भाव में, तो पेट संबंधित परेशानी भी आपको बन सकती है, पाचन तंत्र में कमी आ सकती है, क्योंकि शनि वैसे भी यहाँ पर ठंडा ग्रह है और जब आपके फिफ्थ हाउस में आएगा सेम टाइम पर जुपिटर का भी एट्थ हाउस में गुजर और केतु सिक्स कन्या राशि के अंतर्गत ये लीवर वगैरह वाले पार्ट, लोअर एब्डोमेन वाले पार्ट में भी आपको इश्यूज दे सकता है, तो थोड़ा संभल कर आपको यहाँ पर चलना है। वहीं मंगल की आठवीं दृष्टि लगन पर, ये देखिए लगन पर मंगल की आठवीं दृष्टि को होना, ये आपको ये आपको क्रोध आवेश ज्यादा देगी और आप अपने गुस्से के कारण ही अपनी चीजों को खत्म करते हुए सेल्फ की पर्सनैलिटी को डाउन कर सकते हैं। तो ध्यान रखना, धैर्य के साथ काम करना है, क्योंकि यहाँ पर ये धैर्य खोएगा आपका मंगल, यहाँ पर जिद्दी बना देगा आपको और उसी जिद्दी जल्दबाजी के कारण आप अपने काम गलत कर बैठेंगे, तो थोड़ा संभल कर आपको चलना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर बुध का प्रभाव दस मई तक बुध नीच के, जैसे कि हमने बताया आपका twelfth lord and ninth lord आपका सिक्स हाउस के अंतर्गत है, जो थोड़ा सा भाग्य के मामले में थोड़ा कमजोर कह सकते हैं। और यहीं पर इसके थोड़ा यहाँ पर आप अपनी बुद्धि सारी की सारी ना, आप अपनी बुद्धि शत्रु बाधा, रोग बाधा, ऋण बाधा, उनको दूर करने में लगाते हुए नजर आएंगे, तो कहीं ना कहीं और चीजों के अंतर्गत फिर, लेकिन हाँ कंपटीशन वगैरह क्लियर करने के लिए उसके लिए अच्छा रहेगा। इसके बाद बुध का प्रभाव जैसे ही सप्तम भाव के अंतर्गत उन्नीस मई के बाद आएगा, तो यहाँ पर ट्वेल्थ लोड भी है और आपका नाइन्थ लोड भी है। देखिए इन्वेस्टमेंट होते हुए दिखाई दे सकते हैं इस मंथ आपके बिजनेस के अंतर्गत, लेकिन लालचवश मत करना, कोई बहुत सोच समझकर किसी से कंसल्ट कर कर ही, मतलब अपने घर परिवार या फिर अपने जो बिजनेस पार्टनर वगैरह, मतलब कहीं ना कहीं कायदे से आपको करना चलना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर किए गए इन्वेस्टमेंट आपकी बहुत मेजर ट्रांसफॉर्मेशन आपकी लाइफ में करने वाले हैं, तो ध्यान रखना है आपको। हाँ, भाग्य का स्वामी जब सप्तम में जाएगा ये भाग्य का साथ आपको दिला सकता है, लेकिन ध्यान रखना है भाग्य का साथ तब मिल रहा है जब वो आपका नाइन्थ लॉर्ड है, आप धर्म की सुन रहे हैं, गुरु की सुन रहे हैं, पिता की सुन रहे हैं, तब उसके बाद यहाँ पर या हायर लर्निंग्स एक अच्छे से एक स्टडी कर कर तब उसके बाद आप आगे बढ़ रहे हैं, तब वो आपको भाग्य का साथ आपको देता हुआ नजर आएगा। डिपेंड कर रहा है, वो कंडीशनल है। वहीं बुध की दृष्टि लगन पर जो आपको अच्छे बिजनेस आइडियाज दे सकते हैं, आपका आइडिया अच्छा होगा लेकिन क्या है फिर भी उसको एक बार टटोल ले कि कहीं ना कहीं कोई लालच वश हमने कुछ ऐसा तो नहीं सोच रहे हैं, तो वो चीज का आपको ध्यान विशेष से रखना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर शुक्र का गोचर हम बता ही चुके हैं, शनि का गोचर पंचम भाव में, शनिदेव आपको देखो संतान दे सकते हैं। लंबे समय से जो व्यक्ति चाह रहे थे tulalagna या तुला राशि वाले व्यक्ति कि नहीं सं-, नहीं संतान थे, संतान नहीं हो रही थी, ये संतान का सुख देने वाला है आपको, तो संतान प्राप्ति बिल्कुल हो सकती है यहाँ पर आपको। आपके हायर एजुकेशन मतलब यहाँ पर एजुकेशन लंबे समय के लिए यहाँ आपको कुछ आपको, अ, बहुत डीपली आपको ज्ञान मिल सकता है, या लंबे समय से आप एजुकेशन, अ, कर रहे थे, नहीं हो रहा था क्लियर, अ, कितनी बार, तो यहाँ इस वाले केस के अंतर्गत आपका आपकी पढ़ाई पूरी होती हुई नजर आ सकती, मतलब पढ़ाई करते हुए नजर आ सकते हो, तो उस दृष्टि से आपके लिए अच्छा है कहीं ना कहीं। तो ये शेयर मार्केट वगैरह की स्टडी कर सकते हैं, तो वो भी लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर आपको इन्वेस्टमेंट भी करना है तो लंबे समय के लिए हिसाब से आप कर सकते हैं। प्यार करवा सकता है आपको, और ये प्यार के साथ ना बहुत ज्यादा सीरियस होकर उसमें हो सकता है दुख का भाव भी है, लॉन्ग टर्म के हिसाब से वो प्यार करा सकता है आपको लंबे समय के हिसाब से, और वहां पर, अ, ये स्थिति देखने को मिल जाएगी। शनिदेव की तीसरी दृष्टि रहेगी आपके सप्तम भाव पर। देखिए इस समय सप्तम भाव पर शनि की भी दृष्टि है, सप्तमेश खुद पाप प्रभाव में आपके लिए स्ट्रगल क्रिएट कर रहा है, मतलब आपका लाइफ पार्टनर, बिजनेस पार्टनर, वो सब चीजें कहीं ना कहीं उस पार्टनर की हेल्थ का विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि शनि की तीसरी दृष्टि का होना पराक्रम दिखाना पड़ रहा है आपको अपने व्यापार के अंतर्गत, अपने पार्टनर, पार्टनरशिप, बिजनेस को लेकर। तो आपके पार्टनर की हेल्थ, कहीं उसको चोट लग गई, किसी तरीके का हाथ को, अ, मतलब हाथ पैर कहीं ना कहीं ये खासकर पैरों से संबंधित वहां पर लंगड़ा कर चलना है, इस तरीके की कोई दिक्कतें आ रही हैं, तो ये प्रभाव वहां पर हो सकता है। वहीं शनिदेव की सीधी दृष्टि है, सीधी दृष्टि से दुख आ सकता है। किसके कारण दुख, अ, यहाँ पर जो दुख आ सकता है कि भाई चाचा, मित्र, बड़े भाई बहन, उनको लेकर आप जिम्मेदारी पूरी कर रहे हैं और जिम्मेदारी के साथ भी वहां से दुख का भाव आ रहा है। आपकी आय को लेकर, इनकम को लेकर थोड़ा सा गिल्ट महसूस हो रहा है। चाचा, मित्र, बड़े भाई बहन, इनके थ्रू आपको गिल्ट महसूस हो सकता है। कहीं ना कहीं ये स्थिति या इनका दबाव आपको गिल्ट में ले जा सकता है, थोड़ा ये प्रभाव आ सकता है। दशम दृष्टि, कर्म दृष्टि आपके द्वितीय भाव पर है कि पारिवारिक कुटुंब कुंभे की जिम्मेदारी का आना और कर्म करते हुए उनके लिए नजर आना, विशेषतः अपने फाइनेंशियल, अ, अ, मतलब फाइनेंस में हो रहे, होने वाले मेजर ट्रांसफॉर्मेशन से रिलेटेड एक कर्म करना, तो यह ये चीजें यहाँ पर देखने को आपको मिल सकती है। खान पान का विशेष से ध्यान रखना है। अगर आप खान पान अपना ठीक रखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं फाइनेंशियल भी बहुत ज्यादा दिक्कतें नहीं आएगी, क्योंकि यहाँ पर जैसे ही आपका खान पान बिगड़ेगा, आप देखना आपकी सेविंग्स, आपकी फैमिली, आपका फाइनेंस आपका बिगड़ता हुआ नजर आ सकता है। वहीं, अ, गुरु का, अ, राहु का प्रभाव हम जान ही चुके हैं, और वहीं अगर हम देखें केतु का भी प्रभाव बारहवें घर के अंतर्गत, थोड़ा आप मेडिटेशन कीजिए, आपको अच्छे रिजल्ट उसके मिल जाएंगे। अ, क्योंकि यहाँ पर बिना सोचे समझे बहुत सारी चीजों पर, गलत चीजों पर आपका खर्चा हो सकता है। वहीं गुरु का जो प्रभाव है आपका अष्टम के अंतर्गत आध्यात्मिक उन्नति के लिए अच्छा है, बहुत अच्छा है, और कहीं ना कहीं एट हाउस रिलेटेड चीजों से आप गेन भी कर जाएंगे, फायदा लाभ भी आप ले सकते हैं।
और वहीं गुरु की दृष्टि आपके ट्वेल्थ हाउस पर है, तो धार्मिक चीजों पर खर्चा करा सकते हैं। जब अब केतु के ऊपर गुरु का प्रभाव आ गया तो अभी इस केतु को बैलेंस करके गुरु यहाँ पर करा सकते हैं कि धार्मिक चीजों पर खर्चा करो, अच्छा रहेगा। वहीं गुरु की दृष्टि आपके सेकंड हाउस पर भी है। अब देखिए शनि और गुरु दोनों का प्रभाव द्वितीय भाव पर है, तो सडन ट्रांसफॉर्मेशन ये आपको आपके फैमिली फाइनेंस से रिलेटेड दे सकता है, क्योंकि यहाँ पर अब या मतलब या तो आपका पैसा बहुत आ रहा है, फैमिली से रिलेटेड भी ठीक चल रहा है, या फिर उन्हीं में भी सबसे ज्यादा दिक्कत, या फिर आपको मतलब ये थोड़ा सा इसको समझ समझना पड़ेगा आपकी दशा अंतर्दशा आपकी कुंडली में योग पर, क्योंकि हमने जैसे बताया कि या तो सिक्स हाउस से आप गेन कर जाएंगे, सिक्स हाउस रिलेटेड चीजों से गेन कर जा रहे हैं, पैसा बना लोगे, नहीं तो वहां पर पैसा देना पड़ेगा, एक ना एक काम वहां पर आपको करना पड़ेगा, तो वो एक्टिवेशन में रहेगा, क्योंकि शनि और गुरु दोनों का प्रभाव द्वितीय भाव पर पड़ने वाला है, तो वो एक्टिवेट रहेगा, डबल ट्रांजिट यहां पर लग रहा है। वहीं गुरु की नवी दृष्टि भाग्य की दृष्टि चतुर्थ भाव पर है, लेकिन भाग्य की भी दृष्टि कैसी दृष्टि, जो कि मकर राशि अपनी नीच राशि को देख रहे हैं गुरु, तो ये बात तो है। इस समय के अंतर्गत घर संबंधित काम हो सकते हैं, भूमि, भवन, वाहन, माता से संबंधित जिम्मेदारी और वहां के कर्म आप करते हुए दिखाई देंगे। वहां पर कह सकते हैं भाग्य का साथ तो है, लेकिन कहीं ना कहीं संघर्ष के द्वारा ही है, वो भी भाग्य का साथ कि भाई चलो ठीक है कि देर मतलब मेहनत करनी पड़ रही है, उसके बाद भी काम हो रहा है, वो स्थिति यहां पर होगी। घर संबंधित अगर आप चाह रहे थे कि भाई कुछ आपको फ्लैट खरीदना है या आपको प्रॉपर्टी खरीदनी है, लेकिन अभी मंगल राहु जब तक है तो प्रॉपर्टी से संबंधित थोड़ा बचना है, उसके बाद वो अच्छा हो जाएगा, ये ध्यान रखना, ठीक है कि भाई आपका एक जून के बाद जैसे मंगल मेष में आ जाएगा तब वो ठीक है, लेकिन अभी के केस में अगर हम जाने तो ये क्योंकि गुरु का ट्रांजिट तो वन ईयर्स के लिए, तो ये आपको भूमि, भवन, वाहन, फोर्थ हाउस रिलेटेड चीजें आपकी करा सकता है। घर के अंतर्गत कुछ काम करवाने थे, नहीं हो पा रहे थे, लंबे समय से सोच रहे थे, वो सब काम यहाँ पर होते हुए दिखाई देंगे। आप देखिए शुभ दिन दो से चार, छह से आठ, दस से तेरह, पंद्रह से अठारह, बीस से तेईस, तेईस से पच्चीस और सत्ताईस से उनतीस, ये दिन आपके लिए अच्छे दिन है, शुभ दिन रहेंगे। अशुभ दिनों में दो से चार, चार से छह, आठ से दस, अठारह से बीस, उनतीस से इकतीस, ये दिन अशुभ रहने वाले हैं। थोड़ा मानसिक तनाव, रोग, रिपुरिन, झगड़ा, कलह, कलेश, ये संबंध आ सकते हैं शुभ दिनों के अंतर्गत। अब देखिए जो दिन शुभ दिन में भी दिखे हैं आपको, अशुभ दिन में दिखे, उनको कॉमन डेज मान लीजिएगा कि कहीं ना कहीं वहां पर दोनों ही तरीके का इंपैक्ट आपको मिल सकता है। यात्रा के योग में अकस्मात यात्रा चार से छह, आठ से दस, और ये होती हुई दिखाई देंगी क्योंकि लग्नेश का अष्टम में जाना ये सडन ट्रेवल देता है, अकस्मात यात्रा देता है। मनोरंजन के लिए यात्रा छह से आठ की हो सकती है। धार्मिक यात्रा आठ से दस, दस से तेरह, अठारह से बीस की हो सकती है। अस्पताल, गुरु के आश्रम, खुशी खर्च संबंधित यात्रा अठारह से बीस की हो सकती है। कष्ट के साथ यात्रा पच्चीस से सत्ताईस की हो सकती है। अमावस्या आठ मई की है, पूर्णिमा तेईस मई की है, वरुथिनी एकादशी चार मई की है और मोहिनी एकादशी उन्नीस मई की रहेगी। उपाय क्या करनी चाहिए? ओम नमो नारायणाय इस मंत्र का जाप करते रहिएगा। देखो मीठा पानी शरबत बांटना है और ये गया फिर दस मई को देखिए अक्षय तृतीया है, गन्ने का रस बांटना बहुत अच्छा आपके लिए रहेगा। और ये रस आप जो बांट सकते हैं ये अगर कोई आ, मतलब यहाँ पर किसी हॉस्पिटल के बाहर भी बांट सकते हैं, वो आपके लिए और अच्छा रहने वाला है आपकी कुंडली के अकॉर्डिंग यहाँ पर। तो ये ऐसा करिए और रस बांटने से पहले 10 मई को बांटिए, विशेष बांटिएगा। आपके बहुत सारे रिलेशनशिप रिलेटेड इश्यूज, बहुत सारा फाइनेंस रिलेटेड इश्यूज, बहुत सब चीज़ों का, बहुत सारी चीज़ें दूर होंगी, वो चीज़ ठीक होती हुई नजर आएंगी। और पहले शिवलिंग पर अभिषेक करके गन्ने के रस से, उसके बाद आपको सबको ये बांटना है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करते रहना है, सूर्यदेव को जल चढ़ाना है, स्ट्रीट डॉग की सेवा करनी है। और ससुराल पक्ष को विशेष से, ससुराल पक्ष को अगर कुछ फाइनेंशियली दिक्कत आती है सपोर्ट कर दीजिएगा, आपको लाभ रहेगा, आपकी वेल्थ में कमी नहीं आएगी, आपको फायदा ही मिलेगा अगर आप ऐसा करते हैं। किसी शमशान के अंतर्गत अगर आपको ऐसा लग रहा है कि वहां पर किसी तरीके का आपके किसी चीज की जरूरत है वहां पर, या वहां पर कोई व्यक्ति भूखा आपको मिल रहा है, उसको खाना खिला दीजिएगा, आपको फायदा रहेगा। ससुराल के अंतर्गत लड्डू, बिल्कुल विशेष लड्डू लेकर जाइएगा और वहां पर भोजन की भी अगर किस तरीके से आपको लगता है कि वहां पर कुछ ऐसा उनको खिलाना चाहिए तो वहां पर खाना खिला दीजिएगा, आपके लिए फायदेमंद रहने वाला है। तो मित्रों, जानकारी अगर आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय माता दी।